पिछले साल लगभग इसी यहाँ पे कितना कमाया?
मैंने भाई 10 लाख रुपए मेरे नेट बच गए थे।
इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील कुमार स्वागत करता हूँ आपके अपने farming channel the advance farming में। दोस्तों, आज हम आए हैं एक ऐसे उन्नत किसान के पास जो कई सालों से मशरूम फार्म चलाते हैं और बढ़िया सक्सेस तरीके से जो है इस फार्म में वो काम करते हैं और इसको चला रहे हैं। तो दोस्तों, आज उनसे हम सीखते हैं कि हमें मशरूम फार्म में किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और इसमें क्या लागत आती है, क्या इसमें प्रोडक्शन होती है, क्या खर्चा है, क्या बेचने में क्या क्या इनको प्रॉब्लम होती है और या नहीं होती है। तो दोस्तों, आज हम आए हैं जो हरियाणा सोनीपत ज़िले के Busana गांव में, जो कि जिस फार्म का जो नाम है वो है रोहतास मशरूम फार्म। तो मिलते हैं रोहतास जी से और जानते हैं सारी की सारी बातें। नमस्कार रोहतास जी, कैसे हैं?
नमस्कार जी, बढ़िया सर,
तो रोहतास जी, आपका स्वागत है हमारे फार्मिंग चैनल में।
धन्यवाद जी।
तो रोहतास जी, आप मेरे को बताइए कि जो ये आपने, आप ये जो काम करते हैं ये कितने दिनों से कर रहे हैं?
जी सर, मेरे को लगभग तीसरा साल है सर, ये तीन साल हो गए। पहले मैंने इसके बारे में यार दोस्तों से और जहाँ पे भी मेरे को पता चला यूट्यूब के माध्यम से या फिर कहीं पे जाके जहाँ पे भी मशरूम के फार्म थे वहाँ पे मैंने सर्च किया, जाके देखा जी मेरे को कितना क्या इसमें बेनिफिट है, क्या मेरे को प्रॉफिट होगा और क्या नुकसान होगा इसमें, सारा मैंने पहले ही किया ये।
विजिट किया। जी, बहुत बढ़िया जी। मतलब आपने तीन साल से किया, उससे पहले आपको इस चीज़ के बारे में कोई नॉलेज नहीं?
नहीं, बिल्कुल नॉलेज नहीं सर, मैंने इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं था, यूट्यूब पे देखा था और इसके बारे में जैसे और पड़ोस में किसी दोस्त ने किया तो वहाँ पे जाके देखा मैंने। मैंने इसके बारे में पंजाब तक गया मैं, इधर समालखा में काफ़ी करते हैं, गन्नौर में करते हैं, वहाँ पे जाके देखा, लेकिन हर कोई कुछ अलग अलग व्यू दे रहे थे सभी।
हम्म हम्म हम्म
मैं एक का वो नहीं था कि मिलते जुलता किसी का भी, सब कोई कह रहा है यार घाटा है, घाटे का सौदा है, कोई प्रॉफिट का, लेकिन इसको ढंग से किया जाए तो बहुत ही फ़ायदा है।
हम्म हम्म हम्म। तो दोस्तों, आपने देखा कि रोहतास जी कहते हैं कि इन्होंने ये काम शुरू करने से पहले सारे के सारे यूट्यूब चैनलों को चेक किया और बहुत पंजाब तक भी ये जो है घूम के आए हैं, इसके बारे में इन्होंने गहन अध्ययन किया है और तीन साल से अब ये इसको कर रहे हैं। चलो पहले इसका बेसिक ही जान लेते हैं। जो आ, सर ने जो यहाँ पे जो ढांचा तैयार किया हुआ है, पहले इसके बारे में ही हम थोड़ी सी बात करेंगे। तो रोहतास जी, ये जो आपने बेड बनाए हुए हैं, जो इस बेड की जो चौड़ाई है, यहाँ से इस बैम्बो से लेके इस बैम्बो तक की ये जो चौड़ाई है कितनी है?
जी सर, साढ़े तीन फुट है सर।
साढ़े तीन फुट। और इस बेड की जो ऊंचाई है वो कितनी है?
ये लगभग साढ़े चार या पाँच, पाँच तक हो जाती है सर।
पाँच तक है। ये पाँच तक जो लेने का कोई कारण है, कोई रीजन है?
नहीं, कोई रीज़न नहीं है, फिर ऊपर भी कर लेते हैं हम, लेकिन फिर तोड़ने में दिक्कत आती है।
हम्म
इसके ऊपर चढ़ेंगे तो बेड टूट जाएगा हमारा, तो कच्चे बेड होते हैं ये, फिर नुकसान होता है सारा, जो कंपोस्ट है वो गिर जाएगा, इसलिए हम चार ही स्टेप बना के चलते हैं।
हम्म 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 ठीक है। और इसमें आपने जो है तीन तीन स्टेप बनाए हुए हैं।
चार एक नीचे नीचे ग्राउंड हो गया, फिर फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ।
अच्छा। हम्म हम्म। और ये जो आपने पूरा ढांचा जो तैयार किया हुआ है, ये लगभग कितनी जगह है?
सर ये पैंतीस बाई साठ का होता है जो एक फार्म होता है,
मतलब 35 फुट जो है इसकी चौड़ाई है और 60 फुट फीट जो है इसकी लेंथ है।
साठ फुट लंबाई होती है जी। और उसमें डेढ़ सौ मन टूडे का हम यूज़ करते हैं।
डेढ़ सौ मण तूड़ा आप इसमें यूज करते हैं। अच्छा, इसको जो ये आपने जो कच्चा ढांचा बनाया है, जब आपका ये तैयार हो जाएगा, इसमें लगभग आपका कितना खर्चा आ जाएगा?
सर इसमें लगभग पूरे साल का एक एक लाख रुपए खर्चा हो जाता है।
ये तैयार करने का नहीं, तैयार करने का पहले जो बेसिक है।
इसमें आउटपुट भी हो गया और हमारा जैसे पूरा ये ढांचा भी हो गया और जो लास्ट तक की लेबर भी होगी, इसमें एक लाख रुपए खर्चा आ जाता है।
हम्म। एक लाख रुपए ये हर साल आता है या एक बार आता है?
नहीं, पहले साल जैसे अब मैं नए बाँस लेके आऊँगा तो पहले साल ज़्यादा आया, उसके बाद थोड़ा कम, मेरी ये तो कॉस्ट घट जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म
बाँस तो आएंगे नहीं, लेकिन मेरे को फिर रॉ मटेरियल लाना पड़ेगा सारा, वो तो हर साल लाना पड़ेगा और लेबर फिर लगेगी अलग से।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा।
सिर्फ बाँस का खर्चा जो पच्चीस तीस तीस हज़ार के करीब घट जाएगा।
अच्छा, पच्चीस तीस हज़ार रुपये जो एक्स्ट्रा पहले साल जो है पच्चीस तीस हज़ार रुपये ज़्यादा खर्चा आता है, ताकि ये जब ये इसका ढांचा तैयार करते हैं, उसके बाद जो है इन्होंने बोला कि एक लाख रुपए पर साल के हिसाब से एक लाख, हाँ जी,
जी जी हाँ जी, पैंतीस पैंतीस बाई साठ के में एक लाख रुपए खर्चा आ जाता है।
खर्चा आ जाता है लेबर वगैरह का।
जी सर, लेबर का भी, कंपोस्ट भी और सारा जी जो बांस वास जो भी है जी, और भूसा भी जो।
ठीक है। और जो है इसमें जो हम बात करें प्रोडक्शन की, वो आप कितनी कर लेते हैं?
सर वो सीज़न के ऊपर डिपेंड करता है, अगर अच्छी सर्दी अच्छा मौसम मिल जाए तो लगभग पच्चीस क्विंटल के आसपास निकल जाती है।
हम्म हम्म पच्चीस क्विंटल से।
जी।
अब आप इसमें जो है सीजनली करते हैं या गर्मियों में भी करते हैं?
नहीं, मैं सीजन ही करता हूँ, गर्मी में नहीं हो पाएगी ये।
जो जी सीजन हमारा स्टार्ट होता है वो कब से होता है?
मैं सितंबर से स्टार्ट करता हूँ, पच्चीस अगस्त के आसपास मैं बिहार से आता हूँ, खुद लेबर लेने जाता हूँ अपनी, और बिहार से लेके आता हूँ।
ठीक है,
मेरी लेबर एक या दो तारीख को आ जाती है और आप जी, और उसी टाइम पे काम स्टार्ट कर देते हैं।
सितंबर में। हम्म हम्म।
सबसे पहले हम
और लास्ट कब तक चलता है ये?
सर ये सर्दी के ऊपर डिपेंड करता है, अगर सर्दी थोड़ी लंबी चली गई तो ये मार्च के बीस मार्च तक पकड़ लेगा, नहीं तो फिर पहले ही ख़त्म हो जाएगा।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, इसके लिए जो रॉ मटेरियल होता है, जैसे आप इसमें कंपोस्ट डालते हो, तूड़ी वगैरह डालते हो, वो जैसे अब आपने बताया सितंबर से मार्च तक, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, लगभग सात महीने।
जी,
लगभग सात महीने में आप एक ही बार मटेरियल डालते हैं इन बेड में या बार बार डालते हैं?
एक ही बार डालते हैं सर।
एक ही बार डालते हैं।
हाँ जी, अगर हमें दूसरा वो लेना तो जैसे हमने स्टार्टिंग में लगाए हैं, अब वो निकलने को हैं, उनको हम खाली करके अगली फसल ले सकते हैं दोबारा से।
हम्म ठीक है। एक बार में जो है इन बेडों से आप जो सात महीने का टाइम है, कितनी बार फसल ले लेते हो?
सर दो ही बार हो पाएगी मुश्किल हाँ जी।
दो बार तैयार हो पाएगी। और एक बार में लगभग कितनी प्रोडक्शन होती है, कितने क्विंटल?
पच्चीस क्विंटल।
और दो बार में लगभग पचास क्विंटल।
हाँ जी, लगभग पचास।
और जो ये आपने एक लाख रुपए इसका खर्च बताया है, ये दोनों का मिला के है?
नहीं नहीं, उसका अलग से बच जाएगा फिर।
मतलब जो आपने हाँ हाँ।
जो हम दोबारा दोबारा डालेंगे कंपोस्ट, उसका जो भूसा है हमारा, ये जिस तरह से ये है, इसका खर्चा बच जाएगा।
हाँ हाँ। अच्छा, भूसे का खर्चा बच जाएगा और जो है
जी जी। लेबर का खर्चा बच जाएगा।
लेबर का खर्चा बच जाएगा।
जी जी
ठीक है, ठीक है। और लगभग इसको जो आप सीजन में बेचते हो, पच्चीस क्विंटल से आपको लगभग कितनी आमदन हो जाती है?
जी। सर जैसे इस बार बहुत अच्छा रेट है, मेरे को पहले लगता नहीं कि अब मशरूम, मेरा मशरूम जब स्टार्टिंग किया दो सौ रुपये किलो तक भी बिका है।
हम्म हम्म हम्म
अब लगभग रोज़ आज के दिन भी एक सौ बीस का भाव था।
हम्म
अगर हम ओवरऑल सौ का ही रेट लेते हैं तो ढाई लाख की होगी।
हम्म हम्म ढाई लाख रुपए की।
जी।
और जिसमें आपका खर्चा कितना है?
एक लाख रुपए सर।
उसमें आपका जो ट्रांसपोर्ट का है।
का और लगा लो आप ट्रांसपोर्ट का थोड़ा और मैंने इसमें जोड़ा नहीं है, ट्रांसपोर्ट का और जोड़ लो आप, वो तो सभी का फार्म का आएगा, फिर वो नहीं जोड़ा मैंने, वैसे बता रहा हूँ मैं।
हम्म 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 हम्म।
उसमें और लगा लो आप दस हज़ार रुपये और जोड़ लो।
आप इसको बेचने के लिए कहाँ जाते हैं?
आज़ादपुर सर।
आज़ादपुर दिल्ली।
जी।
ये खाली दिल्ली में ही बिक पाता है या कहीं आसपास के शहर जैसे पानीपत है, गुड़गांव है, जिसके भी जो भी वो वहीं भी बिक जाता है?
जी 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 जी। थोड़ा बहुत बिकता है, अगर जैसे अब मेरे फार्म ज़्यादा है, प्रोडक्शन ज़्यादा होगी, अधिक माल होगा तो यहाँ पे नहीं बिक पाएगा लोकल मंडी में।
हम्म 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 हम्म
लोगों को इसका पता नहीं, टेस्ट का पता नहीं, खाने का पता नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
बहुत विटामिन है इसमें, बहुत बढ़िया चीज़ है खाने में।
हम्म। जो है आपने ये बताया पच्चीस बाय साठ फाट का, पैंतीस बाय साठ का, ये लगभग आपने कितने तैयार किए हुए हैं ऐसे?
पैंतीस बाईस सर। ये सर मैंने बीस।
बीस।
जी।
और पहले कितने से स्टार्ट किया था?
सर मैंने एक तरह से जुआ ही खेला था।
हम्म हम्म
सब यार दोस्त बोले थे यार तू चार पाँच से स्टार्ट कर, तो मैंने कहा यार आर पार की लड़ते हैं।
हम्म
तो स्टार्टिंग में ही आदमी ने बैठना भी दो के ऊपर इतना ही टाइम देना है और बीस के ऊपर भी इतना ही टाइम देना।
हम्म हम्म हम्म
मैंने अठारह से स्टार्ट किया था।
हम्म अठारह से शुरू किया था। और आज आपके पास कितने हैं?
बीस है सर।
अच्छा, बीस है। अब आपके सामने क्या क्या चैलेंजेस आए जब आपने ये काम शुरू किया?
सर मेन तो ये था जब स्टार्ट किया तो स्टार्टिंग में मेरे को मंडी की दिक्कत आई थी।
मंडी के?
जी, मार्केटिंग की।
अच्छा।
अब आज़ादपुर इतनी दूर है यहाँ से, तो उसके लिए मैंने स्पेशल गाड़ी ली।
हम्म हम्म
मैं अपनी फसल बेच रहा हूँ, मेरे को फिर पुलिस वालों को वहाँ पे हफ्ता देना पड़ता हर लाल बत्ती पर।
हम्म हम्म हम्म
रात को, रात की मंडी है ये, सुबह फिर ज़्यादा माल निकल जाए तो ख़राब होता है, मन भर अपनी मन मर्जी के भाव लगाते हैं वहाँ पर।
हम्म भाव लगाते हैं।
ये दिक्कत आई थी सी।
हाँ, और अब?
अभी भी दिक्कत है सर। अब मैंने दूसरी गाड़ी चेंज कर ली, पहले मेरे पास इक्को थी उसी के लिए, अब लेकिन मैंने दूसरी लोडर ले लिया लोडिंग के लिए, उसमें मेरे को कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म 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 और लेबर वगैरह की दिक्कत या इसमें काम करने की दिक्कत?
हाँ जी। लेबर की काफ़ी दिक्कतें आती हैं।
हम्म हम्म
अब जैसे मैं, मेरा ठेकेदार ही है सर, अब लेबर ले आता है ये।
हम्म हम्म हम्म।
ये भी रात को इसके बंदे इससे बगैर बताए, खुद मैं तो हरियाणा का हूँ, बिहार के बंदे इसके गांव के बंदे रात को बगैर भगाए भाग जाते हैं।
हम्म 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 हाँ हाँ बिल्कुल।
ये दिक्कत, वो बता के जाएं, हिसाब लेके जाएं, काम किया उन्होंने, अपने पैसे लेके जाएं कम से कम, लेकिन नहीं, वो भाग जाते हैं ऐसे ही।
हम्म हम्म।
ये दिक्कत है।
और इसमें इसमें कोई बीमारी आने का डर कि भाई किसी किसान भाई को इसको शुरू करे उसमें बीमारी आ जाए, फसल सारी वेस्ट हो जाए, क्या क्या सावधानियां इसमें रखनी चाहिए?
जी जी जी, इसमें बिल्कुल बीमारी आने का बहुत डर रहता है।
हम्म हम्म।
कोई भी आदमी बाहर से आए तो उसको अपने फार्म में कितना ही प्यारा क्यों नहीं हो, नहीं जाने दें।
ठीक है।
ये एक तरह से फंगस ही है और बाहर से फंगस भी आता है, वही फैल जाएगा सर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म, तो उसमें फिर क्या प्रॉब्लम आएगी फसल में?
फसल में सर लड्डू हो जाते हैं और फार्म भी बिल्कुल खाली रह जाएगा, दाना ऊपर नहीं आएगा, गलावट भी हो जाती है।
और जब आप इसमें इसका जर्मिनेशन होता है, आप इसमें जो क्या डालते हो, बीज डालते हो, क्या डालते हो?
जी, गेहूं का बीज होता है, उसके ऊपर एक फंगिसाइड चढ़ाया जाता है, और बाजरे का भी दाना होता है, उसके ऊपर भी फंगिसाइड, वही बीज होता है जी मशरूम का।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। तो वो वो आप इसको खरीदते हो?
जी सर, हमें अलग अलग जगह से खरीदे, हिसार से लेके आए थे, स्वदेशी है, और गन्नौर में अशोक भाई हैं, बहुत बढ़िया बीज बनाते हैं गन्नौर में, नज़दीक तो हमारे यही है गन्नौर में से।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। और फिर ये जो है जब आपने बीज इसमें डाला तो लगभग कितने दिन में तैयार हो जाती है?
सर पूरा एक महीना ही ले लेते हैं पहले कैसे, जब आउटपुट होती है तो अंदर डालने के बाद।
एक महीना। हम्म, कुछ ऐसा भी है कि भैया अगर कोई भी आपकी जो मशरूम तैयार होगी, अगर आपने वो दस दिन तक पाँच दिन तक ना तोड़ी तो वो ख़राब हो जाए, कोई ऐसी भी प्रॉब्लम?
जी ये बहुत दिक्कत है, जैसे आज मशरूम अभी तैयार है, हम इसको अभी घंटों के हिसाब से भी ख़राब होती हैं, क्योंकि उसका साइज़ ओवर हो जाएगा तो फिर उसको बी ग्रेड हो जाएगी, कोई नहीं खरीदेगा, उसका भाव अच्छा नहीं मिलेगा।
हम्म हम्म, अच्छा। हम्म। मतलब ये खेती इस तरीके की है, इसको बिल्कुल ढंग से तरीके से किया जाए और सही टाइम पे तोड़ा जाए और सही टाइम पे मंडी पहुंचाया जाए जब है।
जी जी। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, मैंने जैसे आपके अ, मैंने एक उसमें विजिट किया आपकी, जो आपने बनाए हुए हैं बेड बनाए हुए हैं, वहाँ पे लाइट नहीं लगाई हुई है, उस लाइट ना लगाने का कारण क्या है?
जी जी। सर टेम्परेचर के लिए है, अगर किसी फार्म का टेम्परेचर ज़्यादा डाउन है तो लाइट की आवश्यकता है, अन्यथा ये अंधेरे की खेती है तो अंधेरे में ही काम होता है इसका सारा, रात में ही अंधेरे में ही होता है।
हम्म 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 हम्म
अगर हमारा टेम्परेचर डाउन हो गया तो हम इसको लाइट लगा देंगे, उसको टेम्परेचर गर्मी चाहिए तो हम लगा देते हैं, वैसे नहीं लगाते।
हम्म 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 तो दर्शकों, मैंने यहाँ पे मतलब ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने की कोशिश की है, तो चलो कुछ और जानते हैं सर से। आज मतलब सर को इतनी नॉलेज है, इस काम को इतने पैशन से कर रहे हैं, तो मैं थोड़ी सी कुछ बातें और जानना चाहूँगा। तो चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ये जो आपने उधर जो पड़ी हुई है काले रंग में, ये आपकी क्या है, मतलब ये कंपोस्ट आपकी तैयार हो गई है या कुछ और है?
ये सर गोबर की खाद है।
गोबर की खाद है ये। तो ये कितनी पुरानी खाद है?
ये सर एक साल पुरानी खाद है,
एक साल पुरानी है। तो ये आपको पहले से ही एडवांस में स्टोर करके रखनी पड़ती होगी?
पहले एडवांस में स्टोर करनी पड़ती है सर। जैसे अब हमने छान के इसकी केसिंग करनी करेंगे, पहले केसिंग होती है तो दाना बीज लगाने के बाद ये केसिंग होती है पंद्रह दिन के बाद, ये केसिंग करने के बाद फिर पंद्रह दिन के बाद फिर मशरूम निकलती है सर।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। ठीक है, तो चलिए अब चलते हैं सर के फार्म के अंदर, देखते हैं थोड़ा सा विजिट करके।
ये जो है सर ने जो है लिविंग रूम बनाया हुआ है, जो भी इनकी लेबर है आती है वो ठहरते हैं, उनके लिए बड़ा ही शानदार और अच्छा जो है प्राकृतिक तरीके से जो है लिविंग रूम बनाया हुआ है, जिसमें इन्होंने पराली का यूज़ किया हुआ है, जो आज के लिए किसानों के लिए सबसे बड़ी समस्या बन गई है पराली, कि भैया इसको जलाने से पोल्यूशन फेंकता है। उसी से सर ने जो है इतना बढ़िया जो है गद्देदार जो है लिविंग रूम बनाया हुआ है लेबर के लिए, क्योंकि ये जो है ये जो फसल है सर्दियों की फसल है कि भाई कल को किसी भी लेबर को किसी तरह की कोई ठंड ना हो, कोई बीमार ना हो, इसके लिए इन्होंने बहुत ही बढ़िया लाइट वगैरह लगा के नीचे पराली वगैरह बिछा के और बहुत अच्छा जो है लिविंग रूम। और ये देखो यहाँ तक कि उन्होंने चार्जर तक भी जो है लगाने की व्यवस्था की हुई है कि जो भी इनके लेबर है अपना फ़ोन वगैरह चार्ज करे तो मोबाइल वगैरह चार्ज करने के लिए सब कुछ जो इन्होंने अपने लेबर को जो है फैसिलिटी दी हुई है।
यहीं से हमारी 200 200 ग्राम की पैकिंग होती है, यहीं से फिर पैक करके हम मंडी में भेजते हैं, वेट करके यहीं से।
हाँ हाँ। तो यहीं पे सर जो है इसी लिविंग रूम के अंदर जो है इन्होंने दो सौ दो सौ ग्राम की जो है ये पैकिंग बनाते हैं और उसके बाद फिर जो है ये एक बड़ी जो है पेटी के अंदर जो इन, इसको ये डालते हैं और फिर इसको यहाँ से दिल्ली पहुँचाते हैं। तो दोस्तों अब हम आ गए हैं मशरूम फार्म के अंदर और आपको दिखाते हैं जो सर ने बेड लगाए हुए हैं और लाइट तो इन्होंने यहाँ पे नहीं दी हुई है, तो हम टॉर्च से थोड़ा दिखाने की कोशिश करेंगे। ये देखिए, ये जो है मशरूम है। अब ये जो मशरूम हम देख रहे हैं सर, ये तैयार हो चुकी है, ये अब तोड़ने वाली है या अभी नहीं टूटेंगी? ये
ये सर और दो घंटे में तैयार हो जाएगी।
ये दो घंटे मतलब घंटों के हिसाब से तैयार होती है।
जी, जिस टाइम हम तोड़ेंगे, रात को तोड़ेंगे दस बजे करीब, हमें ये तैयार मिलेगी।
हम्म हम्म। अच्छा, तो मतलब ये रात के टाइम जो है इसको तोड़ना पड़ता है, रात के टाइम आप इसको तोड़ते हो,
जी। रात की मंडी होती है इसलिए रात को ही तोड़ना पड़ता है ये।
तो इसको तोड़ने के बाद जो है फिर उसके बाद रात को ही आप पैकिंग वगैरह करते हैं?
जी, रात को ही पैकिंग करते हैं हम।
रात को ही पैकिंग करते हो और फिर रातों रात इसको जो है आप दिल्ली भेजते हो।
जी, दिल्ली भेजते हैं।
तो ये सारा सारा मतलब पूरे एक ही रात के अंदर आप सारा का सारा सिस्टम करते हो।
सारी रात तो नहीं लगती, घंटों के हिसाब से काम होता है, हम रात को बेच के भी आ लेते हैं।
अच्छा, भेज के वापस भी आ जाते हो। हाँ बिल्कुल। और सर एक चीज़ और क्वेश्चन मेरे दिमाग में है कि इसके लिए पानी का कैसे यूज़, मतलब पानी कैसा चाहिए हमें, नहरी पानी, मीठा पानी, कैसा पानी चाहिए?
मीठा पानी हो है तो बहुत बढ़िया है, लेकिन नहरी पानी नहीं हो। नहरी पानी में कई तरह के कीटाणु आते हैं।
बैक्टीरिया।
जी, और उसमें फिर दिक्कत आ जाती है फार्म में, और ये चीज़ बहुत जल्दी उसको बैक्टीरिया को पकड़ती है सर।
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया सर ने जो है हमें इंफॉर्मेशन दी है कि नहरी पानी का।
जितना अच्छा ट्यूबवेल का पानी का हम अपने ट्यूबवेल का पानी यूज़ करेंगे उतना ही बेटर है हमारे लिए।
अच्छा, इसमें जो है पानी का आप छिड़काव करते रहते हो समय समय पर या मतलब पानी की ज़रूरत ही नहीं होती है?
नहीं सर, पानी की ज़रूरत होती है।
मतलब डेली पानी देना पड़ता है या कई कई दिनों में?
नहीं, वो हमें अपना देखना पड़ता है, जैसे इसे अब नमी देखनी पड़ती है, इसको उठा के हम देख लेते हैं निचोड़ के पानी है कि नहीं।
हम्म हम्म।
मतलब नमी के हिसाब से।
नमी के हिसाब से।
तो इसके लिए आपने कोई फोगर वगैरह लगाए हैं या खाली ऐसे ही?
सर अभी एक मिनट मैं बाहर दिखाता हूँ आपको। ये जो हमारी नाली है इस पाइप से इसके आगे हमने फुहारा लगा रखा है, तो हम फुहारे से पानी देते हैं सर इसमें।
पाइप के, पाइप्स के द्वारा। अच्छा। अच्छा, जो ये पाइप है इसके आगे आपने जो है फुहारा लगाया हुआ है और प्रेशर से जो है वो फिर फोगर की तरह काम करता है।
जी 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 जी। आपके चैनल के माध्यम से एक बात और कहना चाहूँगा मैं, अगर हमारी सरकार थोड़ा प्रोत्साहन करे किसानों को तो इसमें मतलब बेरोज़गारी की समस्या ख़त्म हो सकती है।
बहुत बढ़िया सर।
लेकिन नहीं करी सरकार, कोशिश तो बहुत करी लेकिन बीच में खाने वाले बहुत हैं।
हम्म हम्म।
अभी जैसे मैंने लगाया था पीछे स्टार्टिंग किया तो सब्सिडी दे रही थी गवर्नमेंट,
हम्म
जनरल पे नौ हज़ार रुपये थी, एस सी बी सी पे पच्चीस हज़ार रुपये थी।
हम्म
तो सर बीच में खाने वाले, जैसे मैंने अपने फार्म लगाए स्टार्टिंग में अठारह की, तो मैंने जैसे मेरे पिताजी के नाम कर दिए दो फार्म, मेरे भाई के नाम थे, मेरे मदर के नाम।
हम्म हम्म हम्म
तो जैसे मैंने फॉर्म भरा तो बोले यार आधे मेरे को दे दे आधे तू ले, हम तो तब सब्सिडी पास करेंगे तेरी, अन्यथा नहीं करेंगे।
हम्म हम्म
ये दिक्कत आती है सर।
हम्म
अगर सीधी किसान के पास आए तो बहुत फ़ायदा है, बीच में दो जनों करे आधी मेरे को दे दे आधी मेरे को दे दे, मेरे पास क्या आएगा सर।
हम्म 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 हम्म
नौ हज़ार में से पैंतालीस सौ मैंने एक को दे दिए, पैंतालीस सौ फिर मेरे पास आए, फिर पैंतालीस सौ मैं अपने यहाँ पे सबको दे दूँ, उसमें से आधे मेरे मेरे दो हज़ार इतना मेरे कागज़ ही पूरे नहीं होंगे सर।
हम्म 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 हम्म
ये तो मैं सरकार से चाहूँगा कि इसके तरफ ध्यान दीजिए सर।
हम्म हम्म।
Thank you.
तो किसान भाइयों, ये एक किसान का दर्द है जो हम सब लोगों को समझना पड़ेगा। अब ये बोलते हैं कि जो ये अपना मशरूम फार्म है इस पे नौ हज़ार रुपये सब्सिडी है, लेकिन जो बीच के जो मीडिएटर हैं जो सब्सिडी सरकार से एक किसान तक पहुंचाते हैं, वो मांगते हैं, जो अधिकारी लोग हैं वो कहते हैं कि हमें फिफ्टी परसेंट आप दो तब हम आपकी सब्सिडी पास करेंगे।
अधिकारी।
तो दोस्तों, एक ये छोटी बात नहीं है, ये एक बहुत बड़ी बात है। तो मैं सभी किसान भाइयों से ये गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को इतना शेयर करो, इस किसान भाई का दर्द जो है, जो सच्चाई है इन्होंने बताई है, इसको सरकार तक पहुंचे और सरकार इसके ऊपर थोड़ा सा एक्शन ले कि जो सब्सिडी, जो योजनाएं सरकार किसानों के लिए बनाती है, वो योजनाएं तो बना देती है, लेकिन क्या वो योजनाएं लोगों तक पहुंच रही है, इसके ऊपर क्या उस योजना का बेनिफिट जो है, लाभ है, वो हमारे किसान भाइयों को मिल रहा है, तो इसके ऊपर सरकार ज़रूर एक्शन ले। तो इस वीडियो को मैं आपसे तहे दिल से इस चीज़ की गुजारिश करता हूं कि इस बात को, इस वीडियो को जो है आप लोग शेयर करें और किसान तक पहुंचाएं। अब मैं आपको दिखाऊंगा जो सर ने दिखाया है फुहारा, जो जिससे ये जो है इस मशरूम फार्म में पानी देते हैं, ये इन्होंने फोगर बनाया हुआ है। इस फोगर के माध्यम से जो है ये उसकी नमी को चेक करके कि जो हम इन्होंने मशरूम के अंदर जो डाला हुआ है, जिसके अंदर मशरूम पैदा होती है, उसकी नमी को चेक करके कि नमी कम है ज़्यादा है, इस फोगर के माध्यम से जो है ये स्प्रे करते हैं और उसमें पानी देते हैं। लगभग कितने दिन में देना पड़ता है सर ये पानी आपको?
सर स्टार्टिंग में जब केसिंग करते हैं तो हर रोज़ देना पड़ता है।
हम्म हम्म।
सुबह सुबह रोज़ देना पड़ता है सर।
ठीक है। तो किसान भाइयों, एक बहुत ही मतलब बहुत अच्छी और एक अच्छी नॉलेज जो है हमारे सर ने दी है। तो मैं लास्ट में एक सर से एक क्वेश्चन और करना चाहूँगा। क्या मेरे किसान भाइयों को जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनको मशरूम खेती की तरफ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए?
जी ये तो उसके फाइनेंशियली डिपेंड करता है पैसे के ऊपर।
हम्म हम्म
अगर खुद का पैसा है तो स्टार्टिंग कीजिए।
हम्म
मैं चाहूँगा कि जैसे मैंने शुरू किया उस तरह से नहीं करें, छोटे स्तर पर ही शुरू करें।
हम्म छोटे स्तर पे शुरू करें।
मैंने स्टार्टिंग में बड़े से किया और सरकार की तरफ ये नहीं सोचेंगे भाई कोई सब्सिडी मिले, उसको तो बिल्कुल भूल ही जाओ आप।
हम्म हम्म
कहने को सरकार हम दे रहे हैं लेकिन कुछ नहीं मिलता।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि हम कोई भी काम शुरू करने से पहले हम सोचते हैं कि इसमें सरकार हमारी हेल्प करेगी, हमारे को सब्सिडी देगी, हमें ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा। लेकिन सर कह रहे हैं कि इस चीज़ को हमने भूलना पड़ेगा कि भी हमें सरकार से कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा, और हमने अपने लेवल पे ही, अपने बेस पे ही इस काम को शुरू करना है। और सर मैं थोड़ा सा जानना चाहूँगा कि लगभग आपने पिछले साल का जो टर्नओवर आपका रहा, तो आपने पिछले साल लगभग इसी यहाँ पे कितना कमाया?
मैंने भाई 10 लाख रुपए मेरे नेट बच गए थे।
दस लाख रुपए। दस लाख रुपए।
सारा खर्चा पानी काट के 10 लाख रुपए मेरे को नगद बच गए थे।
सात महीने की जो है इस खेती के दौरान आपने दस लाख रुपए यहाँ पे कमा लिए। और लगभग आपके कितने एरिए में जो है ये फार्म है?
सर ये डेढ़ एकड़ में।
डेढ़ एकड़ में। तो जो है अपने किसान भाई ने जो है बड़ी मेहनत के साथ यहाँ पे काम किया और इस डेढ़ एकड़ के अंदर इन्होंने दस लाख रुपए तक यहाँ पे पिछले साल नेट प्रॉफिट कमाया है। और हम उम्मीद करते हैं कि इस साल वो इस पिछले साल से काफ़ी बेहतर कमाएंगे, क्योंकि इस साल जो कह रहे हैं कि रेट भी अच्छा है। तो आपकी इस जानकारी के लिए सर मैं आपका धन्यवाद करता हूँ।
धन्यवाद।
Thank you. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करो, सब्सक्राइब करो। Thank you. जय हिंद, जय भारत।